नमस्कार दोस्तों, आज हम अपने वीडियो के माध्यम से बताने जा रहे हैं वेजिटेरियन नहीं नॉनवेज है ये पांच चीज़ें, शाकाहारी होकर ना कर बैठे ऐसी गलती। दोस्तों, क्या आप जानते हैं दुनिया की सिर्फ 10% आबादी ही प्योर वेजिटेरियन है। वेजिटेरियन होने के फ़ायदों के बारे में लोगों को अक्सर जागरूक किया जाता है, परंतु आज भी कुछ लोग नॉनवेज चीज़ों को वेज समझने की भूल करते हैं। तो आज हम आपकी इसी भूल को सुधारने के लिए अपने वीडियो में लेके आए हैं ऐसी कुछ चीज़ें जिन्हें आप नॉन वेजिटेरियन नहीं मानते, परंतु वो होती है नॉन वेजिटेरियन। तो प्यारे दोस्तों, वो इस प्रकार से है। वाइट शुगर, अक्सर लोगों को अपने चाय या कॉफ़ी में वाइट शुगर का इस्तेमाल करते देखा गया होगा, लेकिन क्या आप जानते हैं वाइट शुगर में नेचुरल कार्बन का इस्तेमाल होता है? आपको जानकर हैरानी होगी कि नेचुरल कार्बन बॉन चार होता है जो जानवरों की हड्डियों से बनाया जाता है। बियर या वाइन, बियर और वाइन पीने वालों को आपने कई बार ये कहते सुना होगा कि ये सिर्फ फलों से बनती है। ऐसे दावों पर आंख बंद करके विश्वास करने वाले जान लें कि शराब को साफ करने के लिए जिस जिन ग्लास का इस्तेमाल होता है वो फिश ब्लेडर से बनता है। जैम, अक्सर लोग सुबह के वक्त ब्रेड जैम खाना पसंद करते हैं। फ्रूट जैम के नाम से बाहर बिकने वाला हर जैम प्योर वेजिटेरियन नहीं है। दरअसल जैम को बनाने में पशुओं के शरीर में मौजूद जिलेटिन का प्रयोग किया जाता है। तेल, भारतीय व्यंजनों में तेल का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है। अगर आप प्योर वेजिटेरियन हैं तो जान लें कि कहीं उसमें ओमेगा थ्री फैट एसिड तो नहीं। शरीर में विटामिन डी की कमी को पूरा करने के लिए कुछ तेलों में मछली से निकलने वाला ओमेगा थ्री मिलाया जाता है। दही, इसमें कोई दो राय नहीं कि दही दूध से बनाया जाता है, लेकिन इसे भी वेजिटेरियन लिस्ट में आप मानते हैं वो सही नहीं है।
बाज़ार से ख़रीदे हुए दही के पैक पर आप सबसे पहले उसमें इस्तेमाल होने वाले पदार्थों को देखें और अगर उसमें जिलेटिन की मात्रा दिखाई जाती है तो आप इसे वेजिटेरियन की लिस्ट में नहीं रख सकते।
प्यारे दोस्तों, अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो आप लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद।